नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे महाराश्र के एक बहुत ही प्रसित और महत्वपूर्ण एतिहासिक स्थल रायगर किल्ले के बारे में रायगर किल्ला एक प्रसित एतिहासिक स्थल है जो महाराश्र के रायगर चिल्ले में इस्तित है यहां किल्ला चतरपति शिवाजी महाराज द्वारा बनवाया गया था और इसे महारास्रा का एक आधुनिक ऐतिहासिक स्पार्क गुला जाता है राइगाड किल्ला का नेर्मार सन 1674 में चतरपति शिवाजी महाराज दे किया था इसका मुख्य हुदेश स्वार्थ परता से परे एक ऐसे नगर की रचना करना जो समाज के लोगों के आराम और सुरक्षा का संगम होता इस किले का निर्मार उस समय के सिल्फ कारों द्वारा किया गया था जो इस्थारिय गुडवत्ता के साथ काम करते थे राइगर किल्लस चत्रपते सिवाजी महाराज द्वारा अपने सेना पत्वियों के लिए आराम दायक और सुरक्षी त्रहने के लिए बनवाय गया था इसकी उचाई लगबाग 820 मीटर है और इसमें बहुत सारे मारते हैं भंडार है पावडिया है गनेश मंदीर है मुस्ताधार टावर आधी है इसके अलावा इसमें सिवाजी महाराज का आवास भी था अगर हम बात करें राइगर किले के इतिहास की तो दोस्तो इसका इतिहास बहुत ही महत्पूर है क्योंकि यह भारत के सुतंतरता संग्राम में भी एक महत्पूर गुंगिका निभाय था सन 1670 में सिवाजी महाराज ने राजदानी राइगर को अपनी इस्तापत्य कला की तक्निक का उधारण बेने के लिए चुना था उस समय रायगाड महाराश्ट के राजधानी बन गया था और इसे सिवाजी महाराश्ट की सेना का मुख्य कारे करता और सेना नायक मोरोपन पिंगले ने विस्तार किया था दोस्तो राइगार किल्ले का इधियास भारत के इधियास में एक अनमोल अंस है इस किल्ले की अपनी उचितम स्थानों और रोमांचक इधियास के लिए जाना जानता है इसके अलावा राइगर किल्ले को अपनी धार्मिक और एधिहासिक महतोता के लिए भी जाना जाता है इस किल्ले का निर्मान एक बार में नहीं हुआ था अगर आप ये सोच रहे हैं कि दोस्तों ये किल्ला एक ही दिन में बन गया था नहीं इसे बनाने के लिए आधिनिक तक्निक का उप्योग नहीं किया गया था बलकि इसे बनाने के लिए प्राचिन सिन्पकला का उप्योग किया गया था आज राइगर किल्ले को महाराश के प्रमुक एधिहासिक स्थलों में से एक माना जाता है इसे देखने के लिए हर साल हजारों दर्सक आते हैं इस किल्ले में कई एधिहासे किस्मारक है जैसे कि महराजा सिवाजी का अंप्रीम संस्कार इस्थल किल्ले में स्थापित सिद्धिविरायक मंदीर तक्ता ए ताने साह का मंजिला भुवन आदी राइगर किल्ले का निर्मार एक बड़े पहाड के सिर्ज पर किया गया था यह किल्ला सिल्पकला का एक उतकर्श उधारण है जो सिल्पकला के समय में निर्मार किया गया था किल्ले के अंदर अनेक महल, गोलिबारी और सस्तागार की जगा को भी दिखा जा सकता है इसके अलावा राइगार किल्ले के चारों और के इलाके में बहुत ही लोट्पीय परेटरंग स्थल भी है जैसे कि कोप्रे चौपिसवर्ट, गांदी सागर जील और पूरवी घाटों में इस्तिफ लोहागरफोर्ट जियां दोस्तों अगर आप राइगार किल्ले पर घड़े हैं तो वहां से आपको लोहागर फोर्ट भी दिखाई देगा दोस्तों राइगार किल्ले तक पहुँशने के लिए बहुत से तरीके हैं मैं आपको कुछ तीन तरीके बता रहा हूँ सड़क के माध्यम से आप राइगर किले तक पहुंच सकते हैं आप मुंबई और पूने से राइगर किले तक सड़क के माध्यम से पहुंच सकते हैं मुंबई से आप मुंबई पूने एक्सप्रेस वे ले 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 और फिर खोपोली के लिए निकास ले वहां से राइगाड किले किले सडक समके पंसुरन करें और पूने से अगर आप मुंबई एक्स्प्रेस आईवे ले रहे हैं और फिर खोपोली किले निखास ले सकते हैं वहां से राइगाड किले किले सडक है अगर आप ट्रेम के माध्याप से आ रहे हैं तो राइगाड किले के निकटम railway station का नाम वीर railway station है जो लगभग 20 km दूर है वहां से आप टैक्सी या बस से किले तक पहुंच सकते हैं हवाई जाज के माध्याम से राइगाड किले का निकटम जो है वह है मुंबाई शत्रपति सिवाजी महराज अंतर राष्ट्रिय है हवाई अड़ा जो लगभग 140 km है वहां से आप फिर पूने मुंबाई एक्स्प्रेस हाइवे पकड़ ले और वहां से जा सकते हैं आप खोपोली से टेली फेर लेकर या सीधे स्यूडियों से किले तक पहुँच सकते हैं स्यूडियों से जाने के लिए आपको लगभग 1700 स्यूड़ी चड़नी होगी यहां काफी ठकाव हो सकता है इसलिए आपको आपनी तैयारी करने चाहिए टेली फेर का समय सुबह साथ बज़े से लेकर सामके साथ बज़े तक लगता है और यहां से किले तक आपको करीद 10-15 मिनट लगेगे पहुँचने में दोस्तों राइगर किले में करने के लिए बहुत कुछ है मैं कुछ चीज़े आपको बता लेता हूँ जैसे पहला इतिहास का ध्यां करें राइगर किल्ला भारती इतिहास का एक बहुत ही महत्पूर इस्थाल है आप यहां से चत्रपति सिवाजी महाराज और उनके सेनिकों के जीवन के बारे में जान सकते दूसरा आप ट्रैकिंग कर सकते राइगर किल्ले के सुनहरे इतिहास के साथ-साथ यह भी एक बहुत ही सुन्दर और प्रातिक इस्थान है आप अपने दोस्तों या परिवार के साथ फ्रैकिंग करके वहां तक जा सकते हैं और इस स्थान की सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं किसरा टेली फेर से घूमे राइगर किल्ले के पास प्राशिन स्थान के रूप में जाना जाता है और यहां जाकर आप भवान शिव की पूजा अर्चना कर सकते हैं और उनसे आसिर्वात पासकते हैं फोटोग्राफि दोस्तों राइगर किल्ला एक बहुत ही आपका सर्चना है यहां अच्छे तृष से देख सकेंगे और उन पुस्यों को आप अपने कैमरे में कैयाज कर पाएंगे तो अगर आप फोटोग्राफिक के सौकिन है और नैचुरल फोटोग्राफिक के सौकेन है तो आपके लिए यह जगा बहुत भी पढ़िया है छटा तरीका है सागरदुर तथा जलाजी बुरुज देखें राइगर किल्ये में सागरदुर और जलाजी बुरुज नाम के दो बहुत ही खुमसूरत भौन है आप यहां जाकर इन भौनों की सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं और उनकी भी तस्वीर आप अपने कैमरे में कैद कर सकते हैं दोस्तों भोजन आप अगर राइगर किल्ये में गये हैं तो अवस्य ही आपको भोजन की आउसकता हो ही राइगर किल्ले में आप विबिन भोजन वेंजन भी आसानी से खा सकते हैं यहाँ पर विबिन साकाहरी और मांसाहरी भोजन का आनंद लेने के लिए भी विकल्प उपलब्द है राइगर किल्ले में रुखना बहुत अच्छा है राइकंग किल्ले का दौरा आपको एक दिन में पूरा करने गाए बाड आप यहांपर एक रात या एक दिन केरी रुख सकते हैं जहांपर अने को होटल है और धर्मसाला भी उपलब्द है जहां आप अपने रुखने के लिए रूम बुक कर सकते हैं रायकर किल्ले का आयोजन करना आपके लिएक अनुभोव हो सकता है यहां पर आप विवाह, संगीत, समारो, कॉर्परेट इमेंट और अन्य आयोजन भी कर सकते हैं दोस्तों दिसानिर्देश तथा सुरक्षा सामतनिया, रायकर किल्ले में आपको ध्यान देने योग के फिश दिसानिर्देश भी होते हैं आप आपके साथ रोडवेज और बाइकिल के लिए भी उपलब्द सुझ्दा मौजूदूर। इन सभी गतियुदियों का आनंदले राइगाड किल्ले का दौरा करना आपके वे एक अनुगव जैसा होगा जो आप कभी नहीं भूल पाएंगे। इसके अलावा आप यहां साथी और आत्रसयम का अनुगव भी कर सकते हैं जो आपकी रोहाने जिग्यासा को भी प्रवावित कर सकता है। दोस्तो राइगाड किल्ले को शत्रपति सिवाजी महाराज ने अपने राजदानी बनाया था और यहां से वे अपने राजनेती का प्रभंद करते थे। दोस्तो आगे मैं आपको वीडियो में बता रहा हूँ कि राइगाड किल्ले में क्या-क्या आकरसन के केंद्र हैं जो आप देख सकते हैं। पहला महादवार राइगाड किल्ले का महादवार सुंदर और प्रभाव साली है। इसे महराजाचा दर्वाजा भी कहा जाता है। राजदर्वार राजदर्वार सिवाजी महराजवारा बनाया गया था इसे तकता भी कहा जाता है। तॉरणदर्वाजा, राय गार क lugDas मुख्य दर्वाजा है, इसे राजपत से जोड़ा गया है, जल्व दुर्ग, एक प्रभावसाली पढ़ हाडी चठान है। रायेडि मांची, एक आकर्सक छील है, जो रायेडि कुल्य के निकट है, राज तरनग्री सिवाजी महाराज की जीवनी को दर्साता है और इसमें सिवाजी महाराज के जीवन के कुछ अन्मोल्ट पर दर्साए गए है ताक्मक टोग राइगर किल्या सबसे उचा बिल्गु है इससे आप पूरे किल्ले का नजारा देख सकते हैं राइगर जनरल लेक एक आकरसक जील है जो किल्ये के नीचे इस्थित है ताक्मक टोग गनेश मंदीर राइगर किल्ये के पास इस्थित है या मंदीर स्री गनेश भगवान को समर्पित है वाईउ möglich इखा 20 से युझिट्टat एक अपरशक स्फान है चो राईगर खिले के पास इस्तित आइ इसे सिवाजी चौक भी कहा जाता है Maherazak ar astrology भोस्ते इस मार्क दोस्तों, Maherazak Kindern déplStar इस मार्क रा गर किले के पास सितित है यह इस माराज तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह के अगले किसी फोड के बारे में जानकारी लेते हुए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें तो कि छत्रपति सीवाजी महाराज द्वारा बनाया यह राइगर खिल्ला हमारे लिए एक हिंदु तुर्का प्रपीद है और दोस्तों चानल को सब्सक्राइब करना ना बुले तो मिलते हैं अगरे वीडियो में धन्यवाद